अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। नाज़रीन, मुल्तान में tanveer nandla साहब, जिसको आप जानते हैं, मोटिवेशनल स्पीकर हैं, ब्लॉगर हैं, और उनकी पाकिस्तान में जितना भी ऑनलाइन काम हो रहा है, डिजिटल प्लेटफॉर्म पे जितना भी ऑनलाइन काम हो रहा है, उसमें काफ़ी ज़्यादा किरदार tanveer nandla का भी है। लेकिन इतने बड़े शख्स होने के बावजूद भी उसके भाई पर तशद्दुद करवाया है मुकामी एम पी ए ने। अब मुकामी एम पी ए कौन है? देखिए, tanveer nandla वो पाकिस्तान के अलावा बाहर में बहुत ज़्यादा लोग जानते हैं और पाकिस्तान के तकरीबन 80% जो यूथ है, जो नौजवान लोग हैं, वो tanveer nandla को बड़े अच्छे तरीके से जानते हैं, जो ऑनलाइन काम करते हैं, जो डिजिटल मार्केटिंग का काम करते हैं, क्योंकि वो इन चीज़ों के उस्ताद माने जाते हैं पाकिस्तान। वो इन चीज़ों को पढ़ाते हैं, लोगों को वर्क सिखाते हैं और जितने भी ऑनलाइन कम्युनिटी है वो सारी tanveer nandla को बड़ी अच्छे तरीके से जानती है। लेकिन एक इतनी पॉपुलर शख्सियत होने के बावजूद, और एक और बात बताऊँ नाज़रीन, जो tanveer nandla है इसको D G I S P R ने भी सराहा हुआ है। 2019 में इस जो प्रॉपर ब्लॉगर होते हैं उन पे पहला नंबर आने पर वर्ल्ड बैंक से इनको इनाम भी मिला था। तो ये tanveer nandla साहब इतनी पाकिस्तान के लिए, इतनी जो यूथ के लिए बड़ी इंपॉर्टेंट शख्सियत है, यूथ के जो डिजिटल काम करते हैं उनके लिए खासा काम है, वो ये सिखाते हैं, करवाते हैं। लेकिन इनके भाई पर जो इलाके के जो एम पी हैं उन्होंने तशद्दुद करवाया। नाज़रीन, अब तशद्दुद की तो समझ आती है कि तशद्दुद चलो करवाया हुआ, लेकिन इतनी बड़ी शख्सियत के भाई पर तशद्दुद करवा देना, जिसको लोग जानते हो, सब कुछ हो, और उसके भाई को जिस तरह आपने वीडियो देखी होगी सरेआम मारा जा रहा है, तो मैंने सोचा कि कौन एम पी हो सकता है, ये कौन सी शख्सियत हो सकती है। मैंने फिर दो चार जगह कांटेक्ट किया, चीज़ें देखी परखी, तो पता लगा कि वो साबिका वज़ीर आज़म का बेटा है। अब साबिका वज़ीर आज़म कौन है और कौन बेटा है? नाज़रीन, गिलानी फैमिली को तो आप जानते हैं, रज़ा गिलानी के बेटे थे ali haider gilani। इनके चंद गुंडों ने tanveer nandla साहब के जो भाई हैं उनकी जगह वगैरह थी, ज़मीन वगैरह थी, तो वो वहाँ पर गए थे। रज़ा गिलानी के बेटे ने, जो ali haider gilani ने अपने गुंडे भेजे और उन पर तशद्दुद करवाया। नाज़रीन, आपने वीडियो भी मुलाहिज़ा फरमाई होगी, जो कोई भी पिस्टल या बंदूक वगैरह होता है उसके जो बैक साइड होती है उससे पकड़कर बाकायदा वीडियो में नज़र आ रहा है कि मारा जा रहा है, सर में मार रहे हैं, और जो दूसरे है उसके साथ लड़का उसको भी मारा जा रहा है, और जो शख्स वीडियो बना रहा है उसके पीछे भी गालियाँ देकर पीछे लगा गया है। ये तो अब उसको बच गया हो गया, भाग गया होगा, ये वीडियो उस तरह से बच गई है। और इस वीडियो को अब ट्विटर पे tanveer nandla साहब ने डाला है और लोगों ने जो यूथ है उन्होंने ट्रेंड बनाया है कि ये ज़्यादती की है। अब नाज़रीन, जब आप मानते हैं कि आप साबिका वज़ीर आज़म के बेटे हैं, लेकिन आपका ये हक नहीं कि आप अपने गुंडों और जो बदमाशों को भेज कर दूसरों की ज़मीनों पर जाकर कब्जा करें।
और क्या उसको बाकायदा तशद्दुद करे, मारे। और जिस तरह आपने वीडियो मुलाहिज़ा फरमाया नाज़रीन, ये तो वीडियो बन गई है, इस तरह के लोग और पता नहीं क्या क्या अपने इलाकों में करते हैं। तो इसलिए इस तरह का जो कभी भी इस तरह का वाक़या हो उस पर हमें चाहिए कि हम आवाज़ उठाएं, बोलें और शदीद मज़म्मत करें। इसी वजह से मैंने सोचा कि क्योंकि मैं भी इस पर वीडियो बनाऊं और आपका हक इस पे ये है कि आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें ताकि tanveer nandla साहब को इंसाफ मिल सके। उनके भाइयों पर साबिका वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी के बेटे ने ali haider gilani ने जो तशद्दुद किया है वो कानून के दायरे में आए और उस पर कानूनी कार्रवाई हो। वरना तो ये तो इतने बड़े लोग हैं कि इनको पूछने वाला भी कोई नहीं, बल्कि जो tanveer nandla साहब है वो ख़ुद बता रहे हैं कि मैं तकरीबन एक साल से एक साल से पहले मेरी पूरी फैमिली पर ना एक भी मुकदमा था, ना कोई इस तरह की कार्रवाई थी, लेकिन सिर्फ एक साल के अंदर अंदर इतने केसेस हो गए हैं कि कहते हैं कि मुझे पता भी नहीं कि मैं किस किस केस में कभी लाहौर जाता हूँ, कभी इस्लामाबाद जाता हूँ। और बाकायदा जहाँ पर ये सब कुछ हुआ, पुलिस आई, पुलिस चली गई, कोई कार्रवाई नहीं, कोई कुछ नहीं हुआ, क्योंकि वो साबिका वज़ीर आज़म के बेटे थे syed ali haider gilani, इस वजह से उस पर कोई कानूनी कार्रवाई नहीं हुई। मैंने दूसरी तरफ एक और कल तशद्दुद हुआ, वो तशद्दुद इस्लामाबाद के जज हैं जो उनके घर में हुआ, एक बच्ची पर हुआ। नाज़रीन, कहा तो ये जा रहा है कि चौदह साल के जितनी भी चीज़ें छपी हैं, जहाँ से भी मैंने मवाद लिया है, कहा जा रहा है कि चौदह साल के, लेकिन उसको देखें तो वो तकरीबन ग्यारह बारह साल की, दस ग्यारह साल की लड़की है। नाज़रीन, ये जज हैं asim hafeez साहब, इस्लामाबाद के जज हैं। इनकी जो बेगम है, हमने पिछले दिनों सुना था कि जनरल कर्नल की बीवी है, उनका सुनते हैं कि उन्होंने ये कर दिया वो कर दिया, लेकिन अब हमें जज की बीवी के बारे में भी अभी भी सुनना पड़ा। दो हज़ार सतारह में भी सेम यही केस हुआ, इसी तरह के एक जज की बेगम ने एक जो घर मुलाजिमा है, मुलाजिम के तौर पर जिसे इस्तेमाल करते हैं, उस पर तशद्दुद किया गया। नाज़रीन, अब ये जो मौजूदा वाक़या हुआ, asim hafeez है, वो सिविल जज है और उनकी बेगम ने ये जो दस ग्यारह साल की बच्ची है इस पर तशद्दुद किया। तशद्दुद ना सिर्फ सर में डंडे मारे हैं बल्कि उनके सर पर छोटे छोटे ज़ख्म बने हुए जिसमें कीड़े की हद तक बात आई हुई है। नाज़रीन, वो वीडियो मैं कोशिश करूँगा चला सकूँ, लेकिन क्योंकि उस वीडियो को देखना यूट्यूब के जो एल्गोरिथम है उसकी वजह से वो नहीं चला सकते, लेकिन कोशिश करूँगा उसको ब्लर करके चलाऊँ। उसमें आप देखेंगे बच्ची के सर पर ज़ख्म है, उसके हाथ पाँव तोड़े हुए हैं और दूसरा उसके नाखून, पाँव के नाखून उतारे हुए, ये बाकायदा टॉर्चर हुआ है। और उनका जो जज साहिब की बेगम है वो कहती हैं कि ये कोई चोरी करने या इस तरह के मामलात में मुलव्विस थी, तो इस वजह से ना अगर दस ग्यारह साल का बच्चा अगर बिलफर्ज उससे कोई गलती कोताही हो भी गई है तो क्या ये सब कुछ जायज़ है जो किया है जज की बीवी ने? क्या जज के बच्चों के साथ ही कोई करे? फिर आप क्या कहेंगे इस पर? फिर भी यही करना चाहिए अगर जज का बच्चा या बेटी से खुदा ना खास्ता कोई चीज़ वो उठा ले, चोरी कर ले या कोई इस तरह अगर वाक़या हो जाए। हालांकि जो इस बच्ची के वालिदैन हैं उन्होंने इस चीज़ से साफ़ इनकार किया, लेकिन अगर ऐसा हुआ भी है तो क्या जज अपने बच्चों के साथ भी यही कुछ करेंगे? बल्कि चाइल्ड अब्यूज़ का बाकायदा एक लॉ है, एक कानून है जो शायद जज की बेगम को नहीं पता, लेकिन उस उसका मुहाफिज इस जज को होना चाहिए। लेकिन इसके घर में ये बच्ची पर तशद्दुद हुआ है, लेकिन हम उम्मीद करेंगे इंसाफ मिलेगा। और इसीलिए हम बोलते हैं कि जो इस तरह के वाक़यात हों वो अवाम के सामने जाए और अवाम उनका फ़ैसला करे और इन जजेस पे और इस तरह जिस तरह ali haider gilani है इस तरह के लोगों का अवाम को पता लगे और अवाम के दबाव से इंसाफ हो, इनसे इंसाफ लिया जाए। तो इस वजह से हम ये इस तरह की जितने भी हमारे वीडियोस कॉन्टैक्ट होती हैं वो सिर्फ इसी पर्पस की वजह से होती हैं। लेकिन आपका काम ये है कि आप इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब और शेयर करें ताकि जो इस तरह के किसी के साथ भी तशद्दुद या जुल्म या ज़्यादती हो तो वो हम रिपोर्ट करें और इन पर कार्रवाई भी हो। तो फ़िलहाल के लिए मुझे इजाज़त दीजिएगा, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।